आज मार्गशेर्ष शोकल आश्टमी बुधवार 20 दिसंबर 2023 है स्कल से एत्थी तुम्मुदा मुरार इपदपंकज, स्वुरद मंदर इनूत कटां जैशी कृष्णा, आप देख रहे हैं दिवे शंकनाथ, मैं भावी का जोशी एक बार फिर से आपका स्वागत करते हूँ प्रभु श्रीनाजी के आज के दर्शन करने से पहले, आज के उस्सव की बधाई के साथ इस दीवस की कुछ विशेशताओं का अउलोकन करते हैं आज नित्य लीलास्त गोश्वामी तिलकाय श्री गौर्धनेश जी महाराज करत साथ सुरूप के उस्सव का दीवस है श्री गौर्धनेश जी महाराज श्री ने मेवाड में सर्व प्रथम विक्रम समवत सत्रा सो चिन्यू में आज के दिन सब्त सुरूपोस्व किया था उस्सव होने के कारण श्री जी मंदिर के सभी मुख्य द्वारों की दहलीच को हल्दी से मांडा जाता है एवं आशापाल के पत्तों की सूत की डोरी की वंदनमाल बांधी जाती है गैंद चोगान दिवाला आदी सभी सोने के आते हैं सभी समय यमुना जल की जारी जी आती हैं दिन में दो समय के आर्थी थाली वाली की जाती है आज स्रीजी को विशेश रूप से दही थड़ा अर्थात दही के मौमन युक्त खस्ता ठोड का भोग अरोगाया जाता है यह सामगरी चपन भोग के दिवस भी अरोगाई जाएगी इसके अतिरिक्त उस्सव भाव से श्रीजी को आज विशेश रूप से दूद घर में सिद्ध की गई केसर युक्त बासंदी हांडी में अरोगाई जाती है राजभोग में अनसकडी में दाख का रायता, सकडी में कैसरी पेठा वा मीठी सेव अरोगाई जाती है कल श्रीनार जी में लाल घटा के दर्शन होंगे और श्री गुसाईं जी के उस्सव की बधाई बेठेगी श्री जी में सेवा करम थोड़ा जल्दी होगा, दर्शन हम कल की प्रस्तूती में करेंगे आएए पुष्टिवार की प्रधान पीट नाथद्वरस्तित श्रीनाची मंदिर से आज के श्रिंगार, राग वह भोग सेवा सहित प्रभु के दर्शन करते प्रभु स्रीनाची की सेवा प्रणालिका के अनुसार, आज नित्यलीलास्त गोस्वामी तिलकायत श्री, गोवर्धनेश्जी महाराज करत, सात स्वरुप उस्व का दीवस होने से, प्रभु को नियम के श्रंगार धराये गए हैं हलके से भावकीर्तन का अवलोकन करते हैं सार्व प्रथम निकुंज नायक प्रभु स्री गोवर्धन धरन के श्री चर्णो में दंडवत प्रनाम करते हैं और श्री चर्णो के ही दर्शन करें तो प्रभु ने आज मोजा जी धारन किये हुए हैं अब जो नित्य नवनीत है परम मंगलकारी है प्रभु के से सुंदर मुखारविंद के दर्शन करते हैं श्री मस्तक पर प्रभु ने तिलक चिबुक पर हीरा और नकवेसर नित्य की भाती धारन किये हुए हैं श्री जी के अधुरों पर मंद मुस्कान है जो आनंद प्रदान करते हुए हर किसी को सम्मोहित कर रही है अधिकुले नैत्रों से कृप्या दिष्टी डालते हुए प्रभु ने अपने निजभक्तों को किन किन रूपों में धारन किया है आईए दर्शन करते हैं श्री जी के पार्श भाग में आज गहरे लाल रंग के मखमल के वस्त्र के उपर काच के टुकडों के भरत काम वाली सुन्दर पिछवाई सजाई गई है विशेशता यह है कि यह पिछवाई सुनहरी जरी की किनारी से सुसज्जित है श्री जी के सनमुख पदराए गए खंड पाट पर भी पिछवाई जैसे ही वस्त्र सजाए हुए हैं अन्य साज में गादी, तकिया एवं चरन्चो की पदराए हैं जिन में से गादी एवं तकिया पर श्वेत रंग के वस्त्रों की बीछावट की गई है स्वर्न की रत्न जडित चरन्चो की पर श्वेत मखमल मड़ी हुई है प्रभु के सनमुख स्वर्न के जड़ाव के दो पढगाजी पदराए हुए हैं इन में से एक पर बंटाजी और दूसरे पर जारी जी पदराए गई है उष्णता प्रदान करने की भावना से धर्ती पर लाल रंग की तेह बिछाई गई है जिस पर अंगीठी भी पदराए गई है चर्वित ताम्बूल की से वार्त प्रभु के समक्ष चांदी की त्रिष्टी जी पदराए गई है वस्त्रों के रूप में प्रभु ने जिनको धारन किया है उनके दर्शन करते हैं आज प्रभु को सभी वस्त्र जरी के बूटों वाले लाल रंग के खीन खाब के धराए गए हैं और वस्त्रों के प्रकार में प्रभु को आज सोथन चाकदार वागा और चोली अंगिकार करवाए गए हैं केशरी रंग का मलमल का पटका भी धराया गया है जो द्रिश्यमान नहीं है सभी वस्त्र खीन खाब के होने से किनारी नहीं लगी है परन्तु पटका पर रुपहरी जरी की किनारी सजी है पिठिका जी पर ठाड़े वस्त्र हरे रंग के धराया है प्रभु के श्री चर्णों में मोजा जी लाल रंग के खीन खाब के धराया है जिन पर टकमा हीरा लगे हुए है इन पर नुपूर एवं पैंजनिया भी धराये गये हैं अब प्रभु ने जिन को श्रंगार आभरन के रूप में धरन किया है उनके धर्शन करते हैं श्रेजिक को आज वनमाला का अर्थात चार्नार विंद तक का उस्सव का भारी श्रंगार धराया गया है जिन में कंठ हार, माजुबंद, पोची, हस्त साखला, कडे, मुद्रिकाय आदी सभी आभरन उत्सव के स्वर्ण जडित हीरा से सित्त किये हुए धराये गये हैं श्रेकंठ में प्रभु को आज हीरा की मालाजी सहित कली, कस्तूरी आदी सभी माला भी धराई हैं अब प्रभु ने जिनको श्री मस्तक पर धारन किया है, उनके धर्शन करते हैं आज प्रभु को हीरा की स्वर्ण की जड़ाव की कुलहे धराई गई हैं कुलहे के उपर आभरन से मिलवा जड़ाव का सिर्पेच धराया गया है सिरपेच के उपर सुनहरी जडाव का घेरा धराया गया है बाई और शीश फूल धराये हुए हैं बाई तरफ हीरा की चोटी जी भी धरायी गई है अब श्री कर्ण के श्रंगारों के दर्शन करें तो प्रभ को आज आभरन से ही मिलवा अर्थात स्वर्ण जडित हीरा के मकराकरती कुंडल धराये गये है फूल घर की सेवा के तहत गुंजा माला के साथ श्वेत पीले लाल एवं गुलाबी फुश्पों की रंग बिरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो मालाजी धराये गई है मालाजी में आज श्वेत पुश्पों की प्रधानता है प्रभु के दाएं श्री हस्त में स्वर्ण जडित हीरा की वेनुजी धराये गई है कटी पर दो वेत्र जी धराये गये हैं जिन में से एक हीरा के और एक पन्ना के हैं प्रभु के समक्ष खेल की भावना से जो साज पधराया गया है उसमें पट उस्व का सुनहरी जरी की किनारी के हाशिया वाला और गोटियां स्वर्ण की जड़ाव की पधरायी गई हैं इन सभी साज श्रंगारेवम आभरनों से अलंकृत प्रभु की अलोकिक छवी का प्रभु को ही अवलोकन करवाने के लिए आज उस्व की चार जाड़ वाली आरसी दिखाई गई है जिन कीर्टनों के भाव से प्रभु की अश्टयाम सेवा होती है उनका अवलोकन करें तो मंगला के समय यह जुग वैद वचन प्रती पार्यो राजभोग के समय जैश्री वल्लभ राजकुमर आरती के समय सातों रूप धरे शयन के समय श्री लक्षमन वर ब्रहम धाम मान के पद में श्री वल्लभ नंदन रूप अनूप पोढवे के पद में रंग महल सुख दाई पोढ़ें कीर्टनों का हिलग के पदों के साथ गायन किया जा रहा है प्रभु श्री जी की सेवा का अन्य सभी क्रम नित्य अनूसार ही हो रहा है जिसके तहत मंगल भोग, राज भोग, भोग आरती एवं शयन के समय प्रभु को नियम की नित्य सामगरियां तो अरोगाई जाही रही है परंतु शीतकाल की भावना से दूद घर, शाक घर, रसोई एवं बाल भोग में सिद्ध की जा रही विशेश सामगरियां भी अरोगाई जा रही है पानगर की सेवा के तहत प्रभु को तामूल बीडा भी नित्य की भावती ही अरोगाई जाते हैं मंगला राजभोग भोग आरती दर्शन एवं शयन के दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है प्रभु को विशेश रूप से अब शीत व्रद्धी के कारण दूदगर में सित्ध की जाने वाली सोभग्य सोट की सामगरी अरोगाई जा रही है इसके साथ ही संध्यारती दर्शनों के उपरांत श्री जी के निज मंदिर के सभी द्वारों को बंद कर दिया जाता है और निज मंदिर मनी कोठा अदी विविद इस्थलों पर अंगिठी पधराई जाती है श्रीनाजी मंदिर नाथद्वारा में दर्शनों के समय का अवलोकन कर लेते हैं, जो आपके समक्ष स्क्रीन पर प्रस्तूत हैं. अब श्ययन दर्शन बाहर नहीं खुलते हैं और सेवा का क्रम विदि विधानेवं परंपराओं से होने के कारण थोड़ा सा परिवर्तन संभाव है. अब देश विदेश के पुष्टिमार के हवेलियों से भाव किर्टन के साथ दर्शन करते हैं. नंदन गावु जयस्त। वल्लभ नंदन गावु जयस्त। स्रीगिरिदर नसकल सुखदाता नंदन गावु जयस्त। स्रीगिरिदर नंदन गावु जयस्त। श्रीगिरिदर नंदन गावु जयस्त। स्रीगिरिदर नंदन गावु जयस्त। स्वी रगुनात प्रताप धीमलयस स्रावनन सदासुना स्वी वल्लेव नंदन गावुन जयस्ट यदु कुल में यदु नात बिरायत यदु कुल में यदु नात बिरायत लीला पारन पाहु लीला पारन पाहु विश्नु दास को करों कृपा घन शाम चरण लपटामू जयस्री वल्लव नंदन गावुन जयस्ट यदु कुल में यदु नात बिरायत लीला पारन पाहु विश्नु दास को करों कृपा घन शाम चरण लपटावुन जयस्री वल्लव नंदन गावुन यूग यूग राज करों स्री गोपुन यूग यूग राज करों स्री गोपुन यह सुक भजन प्रताप तेज ते यह सुक भजन प्रताप तेज ते चिन इत उतन तरोशी गोपुन यूग यूग राज करों आवन रूप दिखाय महाप्रभु पतितन ताप अरों विष्ववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव जगत उद्धरों स्री वो कुले युद युद राज करो स्री वल्लभ पूले कमाल अमाल रवी स्री वल्लभ पूले कमाल अमाल रवी यश्मक रंद बरों नंद दास प्रेवु छट गुण संपैने नंद दास प्रेवु छट गुण संपैने स्री विट लेश बरों स्री वो कुले युग युग राज करों स्री वल्लभ पूले कमाल अमाल रवी यश्मक रंद बरों नंद दास प्रभु छट गुण संपैने स्री विट लेश बरों स्री गोपुले युग युग राज करों स्री मद वल्लभ के घर प्रभु जो फिर अगतारन धर देखो स्री वाद वल्लभ के घर प्रभु जो फिर अगतारन धर देखो तो हम सरी के मुर्पतित जैनंग काहो कैसे निस्तर देखो स्री मद वल्लभ के घर प्रभु जो फिर अगतारन धर देखो आज के लिए बस इतना एक कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल वत की लिए धन्यवाद जैशी कृष्ण आज करना झाल, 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 झाल